एनडीए के तरफ से जैसे ही राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार का नाम का घोषणा हुआ, जदयू ने इस बात का ऐलान कर दिया कि वो लोग द्रौपदी मुर्मू जी के समर्थन में खड़े हैं। आज राष्ट्रपति का चुनाव होना है। आज बिहार विधानसभा में शाम पांच बजे तक सारे विधायक जाएंगे और राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार को चुनेंगे। लेकिन क्या आप जानते हैं कि जो बिहार के मुखिया हैं नीतीश कुमार, वो राष्ट्रपति चुनाव में वोटिंग नहीं करेंगे। मतलब ये कि नीतीश कुमार को वोट डालने का हक है ही नहीं। मतलब ये कि जिस जदयू ने राष्ट्रपति की उम्मीदवार द्रौपदी मुर्मू को समर्थन दिया, ये कहा कि एनडीए की जो उम्मीदवार हैं उसको जदयू अपना पूर्ण समर्थन देती है, लेकिन जदयू के सर्वे सर्वा माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार इस वोटिंग में हिस्सा नहीं लेंगे। और हिस्सा इसीलिए नहीं लेंगे क्योंकि वो एमएलए नहीं है, वो एमएलसी है। मतलब कि राष्ट्रपति पद के चुनाव में जो सिर्फ वही लोग पार्टिसिपेट कर सकते हैं वो जो या तो राज्यसभा के सदस्य हैं या लोकसभा के सदस्य हैं या फिर विधानसभा के सदस्य हैं। जो भी लोग विधान परिषद के सदस्य हैं उन लोगों को इस बात के लिए इजाजत नहीं दी जाती है। और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार एमएलए नहीं है, राज्यसभा में नहीं है, लोकसभा में नहीं है। इसका मतलब ये कि आज जो चुनाव चल रहा है शाम पांच बजे बिहार विधानसभा में चलेगा, उसमें नीतीश कुमार को वोट देने का अधिकार नहीं होगा। मतलब कि जिस जदयू ने इस बात का ऐलान बहुत जोर शोर से किया था कि हम लोग द्रौपदी मुर्मू जी के समर्थन में हैं, लल्लन सिंह वाला कांड आपको याद होगा जब नरेंद्र मोदी जी ने कहा कि लल्लन बाबू आप यहां आकर बैठिए, इन सब बातों को याद करिए और उसके बाद ये एक फैक्ट जान लीजिए कि आज जो वोटिंग हो रही है राष्ट्रपति पद के लिए, उस वोटिंग में नीतीश कुमार हिस्सा नहीं लेंगे, क्योंकि नियम के मुताबिक राज्यसभा का कोई सदस्य, लोकसभा का कोई सदस्य या फिर विधानसभा का कोई सदस्य ही राष्ट्रपति चुनाव में वोटिंग कर सकता है। एमएलसी लोग वोटिंग नहीं कर सकते हैं और इसीलिए नीतीश कुमार इस बार वोट नहीं दे रहे हैं। इसके अलावा राबड़ी देवी भी वोट नहीं देंगी। राबड़ी देवी भी ना लोकसभा में है, ना राज्यसभा में है, ना विधानसभा में है। राबड़ी देवी भी एमएलसी हैं, राजद से एमएलसी हैं वो, लेकिन वो भी राष्ट्रपति के चुनाव में वोट नहीं दे पाएंगी। इसके अलावा बिहार सरकार के कई ऐसे मंत्री हैं जो इस बार वोट नहीं दे पाएंगे क्योंकि वो भी एमएलसी हैं और एमएलसी को राष्ट्रपति चुनाव में वोटिंग का अधिकार नहीं होता है। अगर आपको जानना है तो सबसे पहला जो नाम था वो था नीतीश कुमार का, उसके बाद आइए राबड़ी देवी पर, और इसके बाद उपेंद्र कुशवाहा हैं, एससी एसटी कल्याण मंत्री संतोष मांझी हैं, भवन निर्माण मंत्री अशोक चौधरी हैं, जल संसाधन मंत्री संजय झा हैं, बीजेपी के जो मंत्री हैं खनन के जनक राम जी हैं, और ये सारे लोग आज राष्ट्रपति चुनाव में वोट नहीं डाल पाएंगे। उपेंद्र कुशवाहा भी एमएलसी है, वो भी वोट नहीं डाल पाएंगे। नीतीश कुमार, राबड़ी देवी, इनके अलावा कई ऐसे नेता हैं। और जो सारे अगर आप एग्जैक्ट नंबर डालना चाहते हैं तो बिहार विधान विधान परिषद में पचहत्तर सदस्य होते हैं और ये पचहत्तर सदस्य आज राष्ट्रपति के चुनाव में वोटिंग नहीं कर सकते हैं, क्योंकि देखिए नियम ये कहता है कि लोकसभा, राज्यसभा और विधानसभा के सदस्य ही राष्ट्रपति चुनाव में वोटिंग कर सकते हैं। और नीतीश कुमार, राबड़ी देवी समेत बिहार के कई ऐसे मंत्री हैं जो बिहार विधानसभा के सदस्य नहीं है, वो लोग एमएलसी हैं, मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव काउंसिल हैं, इसीलिए उन लोग को वोट देने का अधिकार नहीं है। और आज जब चुनाव चल रहा है तो वो लोग जाकर राष्ट्रपति चुनाव में वोट नहीं डालेंगे और उनके वोटों की गिनती नहीं होगी। बहरहाल अगर हम बिहार विधानसभा की बात करें तो बिहार विधानसभा से भी राष्ट्रपति जो उम्मीदवार हैं एनडीए की द्रौपदी मुर्मू, उनको ही ज्यादा वोट मिलेगा। इसीलिए क्योंकि जो एनडीए के उम्मीदवार हैं उनके प्रति एनडीए के जो जितने सारे दल हैं उन्होंने एकजुटता दिखाई है और सारे लोग मिलकर द्रौपदी मुर्मू के लिए वोट करने वाले हैं। अगर हम लोग संख्या की बात करें तो देखिए एनडीए के जो अगर देखा जाए जो संख्या बल में एमएलए हैं वो ज्यादा है, तो ऐसे ही उनका वोट ज्यादा हो जाएगा। और बिहार सहित सारे उन राज्यों से एनडीए के उम्मीदवार के लिए लोग वोट करने जा रहे हैं। बीजेपी के जो एक विधायक हैं वो तो स्ट्रेचर पर गए हैं विधानसभा ताकि वो द्रौपदी मुर्मू के पक्ष में वोट डाल सके और इसके लिए लगातार शाम के पांच बजे तक वोटिंग जारी रहेगी। लेकिन नीतीश कुमार की जदयू ने समर्थन तो दिया है, लेकिन खुद नीतीश कुमार आज वोट नहीं कर पाएंगे। वहीं Rabdi Devi भी वोट नहीं कर पाएंगे क्योंकि वो एमएलसी की सदस्य हैं, एमएलसी हैं। और इसके अलावा कई ऐसे नेता हैं जो बिहार सरकार में मंत्री हैं, वो भी वोट नहीं डाल पाएंगे क्योंकि ना तो वो एमएलए हैं, ना राज्यसभा के सदस्य हैं और ना ही लोकसभा के सदस्य हैं। बहरहाल शाम पांच बजे के बाद इक्कीस जुलाई को आपको मालूम चल जाएगा कि राष्ट्रपति पद पे कौन जीता है, राष्ट्रपति अगला हमारा कौन होगा। और ज्यादातर चांसेस इसी बात के हैं कि द्रौपदी मुर्मू ही हमारी अगली राष्ट्रपति होंगी। बहरहाल आपको जानकारी कैसे लगी कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए। आप Janta Junction देख रहे थे, मेरा नाम prashant rai है। बहुत बहुत धन्यवाद।